नवा संसत भवन ना उद्गाटन सभारमनो बहिशकार करनारा कॉंग्रेस सहीतना विपक्षी दड़ों ने भाजपे साथ प्रसंगों याद पावी ने निशाने लिधा नवा संसत भवन ना उद्गाटन करावानी छे भाजप आईटी सेल ना हैड अमित माल वियाए चतिसगर्णी नवे विधान सभाना उद्गाटन मा राजय पालना स्थानी सोन्या घांधी अनी राहूल घांधी द्वारा उद्गाटन करावा मामले सवाल उठाव्यों छे अमित माल वियाए ट्विट कर्यू छे के चतिसगर्णी मा विधान सभा सिलायांस ना समय गवर्नर अनुसुया उईकेजी हता मध्य प्रदेश ना छिंदवाड़ा थी आवे चे, जन जातीय समुदाइना चे, तेमणों नाम सिलापट पर्थी न थी, परन्तु सोनिया घांधी अने राहूल घांधी ना नाम अंकित छे राहुल घांदी अने सोनिया घांदी मात्र सांसत छे पची क्या प्रोटोकॉल हेठर त्यामनू भूमी पूजन करा वायू गवर्नर ने क्याम बोलावया नहीं केवल विरोध ही करना इनका काम है और गुणवत्ता के अधार पे नहीं इसलिए कि श्री नरेंदर मोदी जी भारत को आगे बढ़ा रहे हैं और भारत का डंका पूरे विश्व में बज रहा है मैं इतना ही कहूंगा इनका मकसद जो लोक्तंत्र का मंदिर है उसकी पवित्रता को खंडित करना है भाजपे कॉंग्रेस ने कुल साथ प्रसंगों याद अपाविया कि जमा उद्घाटन मुखे मंत्री के प्रदेश प्रमुखे उद्घाटन करया अने राजयपाल के राष्टपती ने आमंत्रित कराय नहता केंद्री शहरी विकास मंत्री हर्दी पूरिय इंदिरा घांदी अने राजिव घांदी ने संसत भवनी इमारतों ना उद्घाटनी वाद याद अपावि हती तो आसामना सीम हिमंत बिश्वा सर्माए गत नव वर्षो मा बिन भाजब पक्षो द्वारा सासित पाच राजयोनी नवी विधान सभानों सिलायांस के उत्खाटन सीम के पची कॉंग्रिसना नेता सोन्या घांधी द्वारा करवा मा आव्यानी वात याद करावी हती इस गांधी I don't know what post she held then so I don't know you have a different set of standards for yourself and a different set of standards but I think what will be remembered you know this historic occasion this comes once in the life of an individual and in the life of a nation the celebration will take place Parliament will open up and somewhere in the footnote will be that some of these guys did not attend भाजपी नवा संसत्भवनना उद्गाटन समारमना बाईकोटने विपक्ष्णों ढोंग गणाव्यों छे 2000 जाउद मा आसाम विधान सभानों सिलायांस जारखंड आंध्रप्रदेश 36 गण अने तेलंगणानों उल्लेक करीने भाजपे कॉंग्रेस अने विपक्ष्णे निसाने लिधा छे ब्यूरो रिपोर्ट जी अस टीवी